तो गाइस आज कोई व्लोग नहीं है आज एक बहुत इंपोर्टेन सा वीडियो है हम सब के लिए आप लोगों के लिए एक्चली गाइस हमारे साथ बहुत बढ़ा एक इंसिडेंट हो गया तो क्या है आप पहले ये वीडियो जरूर देखे तो गाइस जैसे कि आपने ये क्लिप देखा तो यह क्या हूँ हमें आपको अभी फुली एक्स्प्लेन करता हूं तो उस दिन तर संडे ठीक है और हम मतलब जा रहे थे शालकोंगा मंदीर जो है ना वो क्या बोलते कालाचन मंदीर आखरा जो भी है घूमने के लिए जा रहे तो यह रहे थे जो है ग्राज में विश्वजीत मुन्ना और रुहन और प्रोशंजीत जो परड़िया डेक्स था ठीक है हम छे दोस्त जा रहे थे तो गाइस एक क्या हूआ हम तो जा रहे थे एक चली मज़े करते हूए जा रहे थे तो हमने शालकोंगा की तरह आज मतलब अगा में आकर जो एयरपूट का रोड होता है इधर आकर थोड़ा रुका रुक के मैंने सिनेमेटिक वीडियो बगरा लिया उन लोगने फोटो बगरा शुट किया फोटो उठा उसके बाद फोटो खिचके उसके बाद हम चल फिडियो उसके बाद थोड़ा आगे आने के अब प्राणिंग आया ठीक है गाधिन में तो वीडियो शूट कर रहा था जैसे कि आपने क्लिप पे और मेरा स्कूटी चला मंतलब ड्राइब कर रहा था प्रोशन जीत और मुन्ना आएंड नागा था उसके स्कूटी पे मुन्ना के स्कूटी पे जो नियू खरीदा था स्कूटी मैंने ब्लोग विए मनाया आपने देखे होगा विए सु किया हुać अब जाया एक ट्रानिंग्या आया एसे अब पनार चोटा रणिंग था और क्राणी आता है मैं मतलब गारी के स्पूरी लगभक्त चेहitated इंगल्टी होगा शायद ह ВасाचNow at कर रहा था ठीक है जैसे मतलब मैं पीछे से आकर मतलब इसे ट्राणिंग पर बिव अुरा था तो मैं ट्राणिंग पर लेगा हुआ यहा चैट करके हा रहा कि 가격े मतलब मार दिवाइडर फ्सक काम करना बंद कर दिया उन लोको यह देखने के बाद और तब हम ने हम लोगों ने क्या किया उसने स्कूटी रुखा राच थोड़ा आगे था तो रोहन ने बोला कि उनका एक्सिडेंट हो गया तो जल्दी वो लोग घुमाया फिर से आये और मैंने जल्दी से जाके स्कूटी जो गिरा था नोसको उठाया उठा के साइट किया उसके बाट हैं डिमार्ड आया इसट्री यह एक इधर ऑटो जा रहा था स्कूटी असटी साज़ करने के बाद एक ऑटो जा रहा था ओटो को रुका रुकने के बाद हम लोग रुहन और रुखन सोरी मून्ना और नागा को पर बिठाया और में अटो बेठा और जल्दी चलरी चल्दी वो लोग ले आये थे तो गाइस हम जैसे कि शालगोंगा मतलब होस्पिटल पर आये आने के बाद इधर हम रुके पहले आने के बाद ही हम रुके उसको ओटों से निकाला इधर बेठाया पूरा होस्पिटल यार देखा होस्पिटल पर एक भी बंदा नहीं है कोई भी नहीं ह कि दस पंदरा मेंट होगे हम एदर बेटे थे उसके बाद एक अंदर से एक डोक्तर आया डोक्टर आने के बाद उन्होंने बोला कि लोग का यह प्रणी नहीं होगा तर यसी लिए कि दिर नहीं होगा मतलब हमारा इधर 15 मिनिट वैस्ट हो गया उसके बाद जल्दी से जल्दी हम उनको लेकर उसी ओटो पर उधर जो है उधर बन होस्पिटल फे गे गई उधर बन होस्पिटल पर जाने के बाद जंदी से जल्दी नोगों ने थोड़ा बहुत वाश किया वाश करके उन लोगों ने बोला कि इधर तो नहीं होगा एक्चिली गाइस किया हुआ इधर जो थाना मुन्ना का ये कनी के सामने पुरा इधर इसा पुरा कट गया था ठीके और अंदर का जो बोर्ण होता है ना पुरा दिखड़ा था और विशोजीत का इस तरह इधर मतलब फाड गया था ठीके और इधर उसके बाद उन लोगों ने वाश करके टीटे बागरा और क्या कुछ मतलब लगा के और थोड़ा बेंडिजस करके उन लोगों ने बोला कि आप लोग या मेडिकल चले जाए इधर नहीं हो सकता इधर जो मतलब यो शिलाई मतलब इधर तो स्टीचिस नहीं लगा सकते ठीके इसलिए बोल लोगों ने मेडिकल जाने के तो उन्होंने हम लोगो एम्बूलेंस एरेंज करके दिया और हम एम्बूलेंस लेकर जल्दी हम मेडिकल के लिए रवाना हो गये और यार महासरक उदार बन का जो रोट है इधर से मतल थोड़ा बहुत मतलब पता नहीं चला हम लोगों को उनको भी थोड़ा मतलब लेट से पता चला उसके बाद थोड़ा आगे जाकर एमुलेंस रोग दिया उन्होंने बोला कि ऐसा वैसा तो टायर फंचर हो गया तो अभी क्या कर सकते तो उन लोगों नहीं और एक एमुलेंस क पहुण किया इधर भी हम लोग का लगबक 15 मिनिट वेस्ट और एमुलेंस आने के बाद उन लोगों ने उन लोगों को दूसरे आप शिप्ट किया शिप्ट करने के बाद उन लोग को उनके गार्जन के साथ मेडिकल शिल्चा मेडिकल कॉलेज जो है इधर पहुचा एगा पहुचाने के बाद, उसके बाद, हम जो मे राच और पांथी और प्रसंजीत हम लोग ह हम लोग बाई को स्कूटी लेकर जल्दे Says जल्द इदर ढपर जाने के बाद, भाइस हमक को पता-चला कि शीवा को कसी बाइसार kटें के इर एक अÝज़ए वह बोल होता है बहुत दुख की बात है कि एक छोटा मोटा एक्सिडेंट के साथ मतलब इतना बड़ा हंगामा हो गया और विशोजित का जो यह मतलब इदर फाटा था ना पढ़ गया था इदर फाटीन स्ट्फ क्वे अधर दीयरि अदर अशी आपको Rock機會 मुन्ना इदर दो डेट याँ तुख्यान है सब्सक्राइब के बाद ंवाला कि अब मॉनीं हो सकता स्टीचेस लगाई नहीं जा सकता उन लोगों ने निच्चे प्लेट भी ठाके उपर से मतलब क्या कुछ करके दे दिया उन लोगों ने बोला कि कल लिया मतलब आज के देट में तो आज नहीं होगा तो मतलब कल आज है 3 आगस्ट तो 4 आगस्ट को उसका ओपरेशन होने वाला ढ़ेस तो मतलब डॉक्त ओने बोला कि उसका पेर अभी मतलब २ेसे से मतलब पुरा पुरा हम लोगनाна चितना बेंट होता है तो इतना बैंड नहीं होगा और नहीं होका और आगर घिस चल सटाय कोई प्रब्लेम नहीं मतलब अगर व स्कुटी जलाएगा तो इतना करके रखना पड़ेगा उनको पूरा मतलब एसे नहीं बेट सकता वो तो गाइस यहीं बात है कि हम ब्लॉक्षूट करने लिए गए थे और मतलब भगवान के मंदिर गए थे धर्शन करने के लिए गए और हमारे साथ यहाथ सावा गाइस आप लोको में यहीं बोलना चाहता हूं क अब जब भी स्कूटी बाइक कुछ भी चलाया प्लीस हेल मेट जरूर चलाना और उसका गलती के यह आता पता है आपको उसने ना मतलब जो टॢ़निंग मतलब और चाहिए था और उसका मतलब डीमाँ मतलब एक्जिली गास इसा होता है चान फिया.. ऊबहु का इक याइन का मिट्टी भी था इदर तो उसने कॉंट्रोल नहीं कर पाया और इसलिए वो कुछ नया मतलब नए राइड करना सिखा है ड्राइब करना इसलिए उसका और ज्यादा प्रोब्लेम हुआ तो आप लोग से हाथ जोर के रिक्वेस्ट है कि आप इसे मतलब कभी भी बिना हैलमेट क से बिना ग्लाप्स के मन ड्राइब किया करें देखे हम लोगा तो सुपर बाइक नहीं है कि मैं बोलू कि आप राइडिंग यार्ट से उसकीजिए लेकिन जो भी है यार हेलमेट तो सुपर बाइक या कुछ सब लोग तो हेलमेट उसका ना चाहिए ना तो प्लिस अगर वि घर पर है लेकिन शिबा या मुनना जो है वह अभी एडिमिट है मेडिकल पर सो गाइस आप उनके लिए प्रेक प्रेक कीजिए ताकि वह जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और यार मतलब उसके बाद ना मतलब अभी दो तिन चार दिन होगे हमाना मतलब डिमाग ऐसा मन नही वीडियो बनाने के लिए फिर भी मैं बोल मतलब सोचा कि आप लोगों को एक इंफरमेशन दे दू तो आप लोग प्लिस प्रेक कीजिए कि जल्दी से जल्दी ये ठीक हो के गर पी आजाए और हम फिसे एक व्लोग पे सब एक साथ दुखे तो यह कुछ और लोगों से मत हो टाहु हो आप लोगों को आप लोगों को यह को अख वीडियो है झाल हुआ symp reward